उप्तुनाव से पहले एक बार फिर से कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी की नजार बीएसपी से गटबंदन पर जाती की है लेकिन मायवती किसी भी पार्टी से गटबंदन करने के बिलकुल भी मूड में नहीं है मायवती ने क्लेर कर दिया है कि वो आरक्षन विरोधी पार्टी के साथ किसी भी चुनाव में गटबंदन नहीं करेंगी साथी कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी को भी उन्होंने निशान पर लिया हाला कि मायवती ने जैसे गटबंदन की खबर को खारिस किया कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी बीएसपी को ही दलित पिरोधी बताने लगी आपको इस पर एक रिपोर्ट दिखाते हैं कि कैसे राहूल गांदी और अकलेश यादों की उम्मीदों पर एक बार फिर पाने फिरा है उत्तर प्रदेश में जिस गटबंदन की हवा लोकसभा चुनाव से पहले उठी थी एक बार फिर वही हवा उपचुनाव से पहले बेहने लगी है वो इसलिए क्योंकि मायवती ने एक दिन पहले अकलेश यादव और उनकी पार्टी की तारीफ की थी उन्होंने लिखा था सपा मुख्या ने बीजेपी विधायक को उनके गलत आरोपों का जवाब देकर बीएसपी प्रमुक की इमानदार होने के बारे में सच्चाई को माना है उसके लिए पार्टी आभारी है मायवती का जैसे ही ट्वीट आया सियासी गलियारों में गढ़बंदन की बहस शुरू हो गई हमारे राष्टिय अदेश स्रीय अखलेश यादो जी और बहुजन समाज पार्टी राष्टिय अदेश सुच्चन मायवती उनके उपर कड़ी से कड़ी कारवाई होनी चाहिए देश के हित में परदेश के हित में और जिस तरह युवा नौजवान बेरोजगार भाई बहन सडकों पर टेल रहें न्यायन नहीं मिल रहा बहनों को न्यायन नहीं मिल रहा किशान पीडी था गरीब मजदूर चात्र सब पीडी था तो संभो उनको न्याय दिलाने के लिए संभो हो सकता है। मायवती ने कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी से गढ़बंदन की अफवा को जैसे ही खारिज किया। सियासी बयानबाजी भी शुरू हो गई। कॉंग्रेस ने कहा मायवती बीजेपी के इशारों पर काम कर रही है। तो समाजवादी पार्टी ने कहा मायवती को पूरा अधिकार है कि वो अपनी पार्टी और गड़बंदन को लेकर कोई भी फैसला करें दलिप के बेटी से दौलत की बेटी तक का सफर मायवती जी के पतंग का सफर रहा है कहा तो वो बहुत दबंग बुक्षंत्री होती थी उत्तर रुदेश की और एक समय लगता था कि कभी प्रधानमंत्री बन सकती है लेकिन उनोंने बाबा साव मेटकर से लेके मानुवर काशी राम तक के मिशन को जिस तरह चौपट किया वो इतिहास में दर्ज है अपने आप में और निश्यत तोर पर बड़ी उम्मीद थी उनसे कि वो दली समाज को पेच्छड़ी समाज को गरीब समाज को आगे ले जाएंगी और उनके लिए इस मिशन के अंदर को इसा काम करेंगी यानि एक बार फिर उत्तर प्रदेश में पिएसपी अकेले चुनाव लड़ने के मूड में है और मायावती ने एक बार फिर साफ कर दिया कि वो किसी भी हाल में कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी से गड़बंदन करने की सोच भी नहीं सकती है हाला कि मायावती के इस डबल स्टेंड से अखिलेश और राहूल गांधी जरूर कन्फ्यूज है Bureau Report, News 18